गुड मॉर्निंग और सबसे पहले लुपिन के बारे में बात करते हैं। क्वार्टरली नंबर्स काफ़ी शानदार हैं। इनफैक्ट नोमुरा का यहाँ एक बाय कॉल है, उनके हिसाब से जो एडजस्टेड एबिटा है सेटलमेंट चार्जेस के बाद वो लगभग 25 परसेंट के आसपास आ रहे हैं और अनुमान से काफ़ी बेहतर नतीजे, जिसके बाद स्टॉक में एक चार परसेंट का गैप अप हुआ। अभी भी लगभग चार परसेंट की तेजी के साथ आपको लुपिन ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। पीबी फिनटेक शानदार क्वार्टर, अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो 60 करोड़, जो पिछले साल 12 करोड़ के आसपास का लॉस था, और एडजस्टेड एबिटा भी लगभग 50 करोड़ के आसपास आया है, जो लगभग 23 करोड़ था। आ, तो स्टॉक में आप शुरुआती 3-4 परसेंट की तेजी यहाँ देख रहे हैं। ग्लैंड फार्मा रिजल्ट्स ने डिसअपॉइंट किया, प्रॉफिट में 26 परसेंट का डिक्लाइन, एबिटा में 10 परसेंट का डिक्लाइन और मार्जिन पे भी काफ़ी खराब असर देखने को मिला है क्वार्टर में। रिजल्ट्स के बाद ग्लैंड फार्मा के शेयर में भी आप लगभग 2 से 3 परसेंट की डाउनटिक देख रहे हैं।
ओके, तो चलिए ये समय यतीन बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ stocks of the day meanwhile वो जो मैंने पीएफसी और आरईसी की स्पॉटिंग की थी, एक बार लेकर आइए ज़रा उन दोनों Stocks को, खास तौर से पीएफसी को, क्योंकि आई थिंक पीएफसी की कल ज़्यादा पिटाई हुई थी, तो इसके लिए यहाँ पर शायद बाउंस बैक भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आया, साढ़े चार परसेंट ऊपर इस समय पीएफसी। हालांकि आरईसी अब एक बार लेकर आइए वापस आरईसी को भी, वो जो लेवल की बात हो रही थी फाइव नाइन्टी फाइव की, अब उसकी तरफ बढ़ रहा है करीब करीब फाइव एटी एट पर। चलिए अब थोड़ा आगे।